किंद सरकार के उस बिल की बात कर लेते हैं, जिसको लेकर बवाल मचा हुआ है। किंद सरकार लोकसवा में NCT संशोधन एक्ट लेकर आई है। अगर वो कानून की शक्र लेता है, तो केजरीवाल सरकार पैदल हो जाएगी। पैदल हो जाएगी मतलब उसके अधिकार कम हो जाएगे और ये नौवत ना आए इसलिए अब आम आदमी पार्टी ने सड़क पर उतरने का एलान कर दिया है कॉंग्रेस भी आज धरना प्रदेशन करेगी धारतिय जनता पार्टी लोग संत्र में बुनियादी तोर पर विश्वास नहीं रखती है दिली में मुख्यमंत्री की कुर्सी कहीं हाथी के दाथ के तरह दिखाप्ती बनकर ना रह जाए और सरकार कहीं कथित तौर पर सड़क पर ही ना आ जाए उससे पहले आज आम आद्मी पार्टी सड़क पर उतरेगी केंद सरकार के जी एन सी टीडी संशोधन विधे के खिलाप इस प्रदेशन के अगवाई करेंगे खुद मुख्यमंत्री अर्विन केज्रिवाल के अगवाई में धरना प्रदेशन जनतर मंतर पर होगा और प्रदेशन के लिए वक्त दोपहर दो बजे का मुकररर किया गया है जो ना सिर्फ दिल्ली के लोगों के लिए बलकि पूरे देश के लोगतंत्र के लिए ये जो ट्रेंड है ये जो टेंडेंसी है वो खतरनाक है तो 2018 में जब सुप्रीम कोट ने ये कहा कि समविधान के हिसाब से दिल्ली की चुनी हुई सरकार को फैसले लेने के दिकार है अब ये समविधान और सुप्रीम कोट के फैसले के खिलाफ जाके कानून लेके आ रहे है आम आदमी पार्टी का आरोप है कि केंद सरकार मनमानी कर रही है इसी आरोप के साथ कल संसद भवन परिसर में आप विधाय को रेप्रदर्शन किया और इस मुद्धे पर आज संसद में हंगामा भी हो सकता है लेकिन बीजेपी का दावा है कि नए संसदन का मकसद तो केजरिवाल सरकार की मनमानी पर रोक लगाने का है लडाई जितनी सियासी है कानूनी तोर पर उतनी ही पेचीदा भी है इसलिए कानून के जानकारों की राय भी बटी बटी है सोप्रेम कोट के जज्जमेंट में जो पहले दिया गया था सेंटर गवर्मेंट को मानना चाहिए दिल्ली सरकार को ये सपश्टता मानना पड़ेगा कि दिल्ली जो है वो अभी भी यूनियन टेरिटरी के दरजे में है इनको पूरा स्टेट हुड मिला नहीं है ना पावंदी हो ना कोई हद हो हो तो बस खुद बनाई सरहद हो ये मुहम है पर्तों में छिपे हर सच के तलाश की सियासत पर रखी पहनी नजर और आख की खबरों के दुनिया में एक जिम्मेदार आवास की जुर्म और जुर्म के खिलाफ हर बेबस के लिए इनसाफ की जब कोई हद नहीं इनसामियत के लिए जजबात की जब कोई हद नहीं खुश्यूं और खाब की तब कोई हद क्यूं हो नए नजर ये और बदलाओ की तोड के हदों के ताले नए सपनों को पाले बांधे सब को एक धागे आप को रखे आगे ABP News क्या है